हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, जैसे कि आप सभी जानते ही हैं कि उत्तराखंड में सब इंस्पेक्टर की वैकेंसी निकली हुई है, जो कि यूकेपीएससी इस बार करा रहा है। फ्रेंड्स, यूकेपीएससी के जो इसने सिलेबस रखा हुआ है एसआई के लिए, उसमें मैथ्स और रीजनिंग एक बहुत ही बड़ा पार्ट यहाँ पर प्ले करने वाला है। 75 मार्क्स की मैथ रखी गई है और 50 मार्क्स की रीजनिंग रखी गई है। तो पहले फ्रेंड्स हम अपने चैनल से मैथ्स का सिलेबस यहाँ पर कंप्लीट करा रहे हैं और उसके बाद हम रीजनिंग की क्लासेस भी स्टार्ट करेंगे। मैथ्स के लिए हमने ऑलरेडी छः लेक्चर कर दिए हैं, जिसमें हमने ऑलरेडी दो टॉपिक को कवर कर दिया है। परसेंटेजेस हमने पढ़ा दिया है और हमने प्रॉब्लम्स ऑन एजेस पढ़ा दिया है। प्रतिशत और आयु के ऊपर जो समस्याएँ आती हैं, सवाल आते हैं, वो हमने ऑलरेडी अपने चैनल पर कंप्लीट कर दिया है। आप हमारे चैनल पर जा कर के इन वीडियोस को देख सकते हैं। हमने एक प्लेलिस्ट बना दी है जिसका नाम है यूके सब इंस्पेक्टर। वहाँ पर आप इन वीडियोस को आराम से जाकर देख सकते हैं। मैं प्लेलिस्ट का जो लिंक है वो भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो आ, फ्रेंड्स, हमने कल एक नया टॉपिक भी शुरू कर दिया था। कल हमने simplification टॉपिक को शुरू कर दिया है, सरलीकरण, और आज उसका दूसरा पार्ट होने वाला है। कल हमने बॉडमास से रिलेटेड क्वेश्चन को स्टार्ट किया था, आज हम बॉडमास से रिलेटेड क्वेश्चंस और करेंगे, थोड़े और डिफिकल्टी लेवल के बढ़ाएंगे आज, और काफ़ी अच्छे क्वेश्चन मैंने रखे हैं आपके लिए। तो आइए फ्रेंड शुरू करते हैं। देखिए आज का पहला क्वेश्चन शुरू करने हैं। पहला क्वेश्चन देखिए आपके स्क्रीन पर है, 23 minus square bracket 23 minus curly curly braces 23 minus parenthesis और 23 माइनस 23 माइनस 23, इस प्रकार ही जा रहा है। तो जैसे मैंने कल आपको समझाया था कि ब्रैकेट में भी हमें इनर मोस्ट ब्रैकेट, जो कि जनरली हमारे पेरेंथीसिस होते हैं, उनको हमें सॉल्व करना होता है, और ब्रैकेट के अंदर भी हमें बॉडमास रूल को फॉलो करना होता है। तो अगर आपको और डिटेल में जानना है इसके बारे में, तो कल की जो मैंने वीडियो अपलोड की थी simplification के ऊपर, वो आप जरूर देखिए। वहाँ पर मैंने बॉडमास को अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है। चलिए करते हैं इस क्वेश्चन को। तो सबसे पहले हमें पेरेंथीसिस को सॉल्व करना है। देखिए पेरेंथीसिस के अंदर आप देख पा रहे हैं कि 23 माइनस 23 और माइनस के 23। देखिए यहाँ पर आप साफ साफ देख पाएंगे कि 23 में से पहले हम 23 को माइनस करेंगे तो हमें मिलेगा 0। तो हम एक एक स्टेप में काम करेंगे। मैं बहुत अच्छे से आपको समझाने की कोशिश करना चाहता हूँ, इसलिए मैं आपको बहुत ही आराम आराम से एक एक स्टेप में सिर्फ एक काम करके दिखाऊंगा। बाद में जैसे जैसे आपकी स्पीड फ्रेंड्स बढ़ जाएगी, आप इन चीज़ों को आ, थोड़े से स्टेप स्किप करके भी कर पाएंगे और ये आपके साथ अपने आप नेचुरली होगा, विद प्रैक्टिस अपने आप हो जाएगा, आपकी स्पीड अपने आप ही बढ़ जाएगी, बट आपको प्रैक्टिस तो करनी ही होगी। तो देखिए यहाँ पर 23 माइनस 23 करेंगे तो आपको मिलेगा 0 और माइनस 23 यहाँ पर हमारे पास और रखा हुआ है।
अब आप जानते ही हैं कि ज़ीरो में से ट्वेंटी थ्री अगर हम निकालेंगे तो अगेन माइनस ट्वेंटी थ्री आएगा और ब्रैकेट के बाहर भी माइनस साइन है तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। तो हमारा पेरेंथीसिस जब सॉल्व होगा तो हमें मिलेगा एक प्लस का ट्वेंटी थ्री, माइनस माइनस वहाँ पर प्लस हो जाने वाला है। तो अब हमारे पास क्या आ गया है, twenty three plus twenty three. तो हमारा पेरेंथीसिस तो सॉल्व हो गया है। अब हमें करली ब्रेसेस सॉल्व करने हैं। हमेशा सबसे पहले इनर मोस्ट ब्रैकेट, फिर उससे आउटर ब्रैकेट और फिर आउटर मोस्ट ब्रैकेट को आपको सॉल्व करना है। तो देखिए ट्वेंटी थ्री प्लस ट्वेंटी थ्री यहाँ पर हो जाएगा फोर्टी सिक्स। तो अब हमारे पास आ गया है ट्वेंटी थ्री माइनस फोर्टी सिक्स और करली ब्रेसेस हमारे सॉल्व हो गए हैं। अब हमारे पास बचा है सिर्फ स्क्वायर ब्रैकेट। अब देखिए यहाँ पर अगेन 23 में से ट्वेंटी, फोर्टी सिक्स निकालेंगे तो आपको मिलेगा माइनस ट्वेंटी थ्री और अगेन ब्रैकेट के बाहर माइनस साइन है तो साइन हमारा रिवर्स हो जाएगा, तो अगेन आपको प्लस ट्वेंटी थ्री मिलेगा और ट्वेंटी थ्री प्लस ट्वेंटी थ्री आपका जो फाइनल आंसर आ जाएगा इस क्वेश्चन का वो आ जाएगा फोर्टी सिक्स, छियालीस इस क्वेश्चन का जो है राइट आंसर है। तो उम्मीद कर रहा हूँ फ्रेंड्स ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि मैंने ऑलरेडी आपके लिए लिखकर यहाँ पे रखा हुआ है और इसको हम जल्दी से शुरू करते हैं। देखिए क्वेश्चन आपसे कह रहा है 2550 minus square bracket 510 minus curly braces 270 minus parenthesis 90 minus 80 plus 70 brackets closed. तो अगेन सेम हमें मेथड अपनाना है, हमें ब्रैकेट सबसे अंदर वाले ब्रैकेट को सॉल्व करना है और उसके अंदर भी बॉडमास को लगाना है। देखिए मैंने कल आपको सुनाया था कि अगर आपके पास नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों साइन दे रखे हों तो नेगेटिव और पॉजिटिव की प्रेसिडेंस जो है वो इक्वल है, तो जो पहले आता है पहले आप उसको सॉल्व कर लेंगे। आपको ये नहीं जाना है कि बॉडमास में ए पहले आता है तो हम पहले एडिशन एडिशन कर लेते हैं, नहीं, एडिशन सब्ट्रैक्शन की प्रीसिडेंस भी सेम है और मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन की प्रीसिडेंस भी सेम है, तो इनमें जो पहले आए आप उनको पहले करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो 510 माइनस 270 माइनस, देखिए 90 में से 80 जाएंगे तो हमारे पास बचेगा 10 और हमारे पास बच जाता है 10 प्लस 70। अब इसको अगेन आगे सॉल्व करेंगे तो 10 प्लस 70 आप करेंगे तो आपको मिल जाएगा 80। तो यहाँ पे हो जाएगा 510 माइनस 270 और माइनस के 80। तो हमारे पेरेंथीसिस तो सॉल्व हो गए हैं। अब करली ब्रेसेस को सॉल्व कर लेते हैं। 270 में से आप 80 को सब्ट्रैक्ट कर देंगे। 270 में से 80 को अगर आप सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आपको मालूम है कि आपको बचेगा 190, 190। अब 190 को आप, सॉरी यहाँ पे 510 है, 510 में से आप सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो कर देते हैं। देखिए यहाँ पर हमारे पास क्या बचेगा, हमारे पास बच जाएगा 320। 510 में से आप 190 निकालेंगे तो आपके पास बच जाएगा 320। और अब आप फाइनली यहाँ पर 320 को भी सब्ट्रैक्ट कर दीजिए तो आपका जो फाइनल आंसर आ जाता है वो आ जाता है 2230, जो कि है इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर। तो उम्मीद कर रहा हूँ फ्रेंड्स ये क्वेश्चन आपको समझ में आ रहे होंगे, अच्छे लग रहे होंगे। अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और अपने फैमिली एंड फ्रेंड सर्कल में भी इस वीडियो को आप शेयर कर सकते हैं अगर वो इस तरह की वीडियोस में इंटरेस्टेड हैं या वो भी इस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। साथ में कोई आपका सुझाव होता है फ्रेंड्स या कोई शिकायत होती है, कोई चीज़ आपको अच्छी लगती है, कोई क्वेश्चन आपकी तरफ से है जो आप मुझसे सॉल्व करना चाहते हो, वो सभी कुछ आप कमेंट सेक्शन में लिख के मुझे बता सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स बढ़ेंगे आगे नेक्स्ट क्वेश्चन। फ्रेंड्स ये है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए क्वेश्चन कह रहा है four plus one by five, then square bracket शुरू हो रहा है और वन बाय फाइव के बीच में कोई साइन नहीं है तो यहाँ पर मल्टीप्लाई है, तो वन बाय फाइव मल्टीप्लाइड बाय ये सब कुछ है, है ना, आप देख पा रहे हैं। तो अगेन देखिए वही सब कुछ हमें करना है। अब यहाँ पे आप देखिए कि पहले यहाँ पर एक, अ, स्क्वायर ब्रैकेट शुरू होता है, स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर एक करली ब्रेसेस है और करली ब्रेसेस के अंदर ये सब हो रहा है और फिर हम इसको डिवाइड बाय फाइव भी कर रहे हैं, है ना। तो सबसे पहले हम क्या करें, डिवाइड बाय माइनस फाइव कर रहे हैं। तो सबसे पहले क्या करते हैं, इस वाले जो पेरेंथेसिस को हम सॉल्व कर लेते हैं। देखिए सॉल्व करना शुरू करते हैं इसको। तो four plus one by five square bracket curly braces. अब यहाँ देखिए ट्वेंटी फाइव माइनस थर्टीन कितने हो जाएंगे, ट्वेल्व, और ट्वेल्व माइनस थ्री कितने हो जाएंगे, नाइन। तो हमारे पास फाइनली यहाँ पर बचेगा नाइन। अब देखिए यहाँ पर हम करेंगे मल्टीप्लिकेशन, मल्टीप्लिकेशन और डिवाइड में जो पहला है वो करते हैं। तो माइनस टेन की मल्टीप्लाई आप करेंगे यहाँ पर नाइन के साथ, तो यहाँ से आपको मिल जाएगा minus ninety divide by minus five. देखिए माइनस साइन से तो माइनस कैंसिल हो जाएगा, नाइन्टी को आप फाइव से डिवाइड करेंगे तो आपको मिलेगा एटीन। तो अब आपके पास आ जाएगा nine by five, nine, sorry four, यहाँ पर है four, four plus one by five और अंदर से कुछ सॉल्व होने के बाद आपको मिलेगा एक एटीन। तो four plus one by five into eighteen. तो इसको अब हमें सॉल्व कर लेना है फ्रेंड्स, इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो देखिए आपके पास आ जाता है फोर प्लस एटीन बाय फाइव, यहाँ से आप एटीन वन एटीन कर लेंगे और इसको भी अपॉन में यहाँ पर वन लेके ऊपर नीचे फाइव से, अ, हम कर लेते हैं मल्टीप्लाई, तो हमारे पास आ जाएगा ट्वेंटी प्लस फाइव। तो फाइनल जो आंसर आता है वो आ जाएगा थर्टी एट बाय फाइव। आप इसे चाहिए तो मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर सकते हैं, जो कि आपको देगा सेवन होल थ्री बाय फाइव।
तो दोस्तों ये है इस क्वेश्चन का final answer seven whole three by five. उम्मीद कर रहा हूँ कि आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया होगा। कोई भी डाउट रहता है फ्रेंड्स तो कमेंट करके ज़रूर आप मुझे बताइएगा। मुझे आपके कमेंट्स देखकर काफ़ी अच्छा लगता है और मेरा मनोबल भी बढ़ता है। मेरे को आगे और भी अच्छे से अच्छा कंटेंट आपके लिए लाने के लिए प्रोत्साहन मिलता है। तो कमेंट करके अपने जो भी विचार होते हैं वो ज़रूर मुझे आप बताइए बताया करिए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए ये क्वेश्चन भी कर, जल्दी से हम कर लेते हैं। सबसे पहले देखिए आप यहाँ पर ये जो माइनस फोर्टी एट है उसको हम डिवाइड करेंगे माइनस सिक्सटीन से, क्योंकि माइनस और डिवाइड में पहला प्रेसिडेंस आपको डिवाइड को देना है एज पर बॉडमास रूल। तो ये हो जाएगा माइनस फाइव। अब देखिए यहाँ पे ध्यान रखिए, पहले इसको इग्नोर करते हैं। देखिए माइनस फोर्टी एट को आप माइनस सिक्सटीन से डिवाइड करेंगे तो आपको मिलेगा पॉजिटिव थ्री, पर इस नेगेटिव साइन की वजह से यहाँ पर नेगेटिव थ्री हो जाएगा। उम्मीद कर रहा हूँ आपको ये बात समझ में आ गई होगी। अब देखिए माइनस फाइव और माइनस थ्री को हम सॉल्व कर लेंगे, जो कि हमें देगा माइनस में एट, तो माइनस का एट हो गया। अब देखिए यहाँ पे माइनस की मल्टीप्लाई माइनस में करेंगे तो हमें जो आंसर मिलेगा वो मिल जाएगा पॉजिटिव में। तो ये हो गया पॉजिटिव एट बाय फोर, और यहाँ पर आप इसको कैंसिल कर दीजिए तो यहाँ पर आपके पास आ जाता है ट्वेंटी थ्री प्लस टू और फाइनल आंसर आपका आ जाता है ट्वेंटी फाइव। तो ट्वेंटी फाइव है इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर। चलिए आगे बढ़ते हैं, दो क्वेश्चन और हैं उनको भी जल्दी से। तो ये है next question friend, sixty three minus minus three और फिर ये सारा कुछ उसके मल्टीप्लिकेशन में। तो आइए देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि ये पहला ये करली ब्रेसेस है, उसको डिवाइड बाय थ्री किया हुआ है और फिर साथ में मल्टीप्लाई में ये सब चला हुआ है, है ना। तो हम इनको क्या करेंगे, अलग अलग सॉल्व कर लेंगे। इस वाले करली ब्रेस को अलग सॉल्व करेंगे और इस वाले को अलग से सॉल्व कर लेंगे। और ये काम हम चाहें तो एक साथ कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत हमें नहीं आने वाली है। तो सिक्सटी थ्री माइनस सिक्सटी थ्री और यहाँ आप देखिए minus two minus eight minus three, तो ये सब मिलकर हो जाएगा आपके पास माइनस थर्टीन। और फिर आपके पास है डिवाइड बाय थ्री और फिर आपका यहाँ पर दूसरा ब्रैकेट शुरू हो जाता है, जो कि यहाँ पर देखिए आप फाइव प्लस माइनस टू की मल्टीप्लाई माइनस वन में करेंगे तो आपको मिल जाएगा प्लस टू, तो ये हो जाएगा फाइव प्लस टू। अब आप देखिए इस थ्री से इस थ्री को हम यहाँ पर बड़े आराम से कैंसिल आउट कर सकते हैं। यहाँ आप देखिए माइनस इंटू माइनस हो जाएगा पॉजिटिव और फिर एक और माइनस है तो अल्टीमेटली नेगेटिव हो जाएगा। That means sixty three minus thirteen यहाँ पे हो जाएगा। और इसको आप ब्रैकेट में बंद कर दीजिए और यहाँ से डिवाइड बाय आपका आ जाएगा seven, five plus two is seven. तो अब देखिए सिक्सटी थ्री में से आप थर्टीन निकालेंगे तो आपके पास बचेगा फिफ्टी और ये आपके पास है डिवाइड बाय सेवन। तो इस क्वेश्चन का जो फाइनल आंसर है that is fifty by seven.
यही है इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर। अगर आप चाहें तो इसको मिक्स में ला सकते हैं, वो आपकी इच्छा पे डिपेंड करता है और एग्जाम में दिए गए ऑप्शन पर भी डिपेंड करता है। तो आप इसको seven whole one by seven भी लिख सकते हैं। चलिए करते हैं अपना आज का आखिरी सवाल, जो कि अगेन बॉडमास से रिलेटेड है। थोड़ा सा यहाँ पर मैंने लेंदी क्वेश्चन लिया हुआ है। देखिए यहाँ पर आप देख पाएंगे कि दो स्क्वायर ब्रैकेट हैं, एक यहाँ पर है और एक यहाँ पर है, जिसके बीच में डिवाइड का साइन है। तो हमें इन दोनों स्क्वायर ब्रैकेट को सेपरेटली सॉल्व करना है और जो भी रिजल्ट यहाँ से और यहाँ से मिलता है उसे फाइनली हमें आपस में डिवाइड कर लेना है। तो आप चाहें तो दोनों स्क्वायर ब्रैकेट को एक साथ सॉल्व करना शुरू कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पर क्या करेंगे, twenty nine minus minus two और यहाँ देखिए सेवन माइनस थ्री आपको देगा फोर, तो यहाँ पर आपके पास हो जाएगा सिक्स माइनस फोर और डिवाइड बाय यहाँ पे आपके पास हो जाएगा three multiplied by in the curly braces. देखिए यहाँ पर है फाइव प्लस, यहाँ पर आप देखिए माइनस थ्री को माइनस टू के साथ करेंगे मल्टीप्लाई तो आपको मिलेगा पॉजिटिव सिक्स। चलिए देखिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर आपको सिक्स माइनस फोर मिल जाएगा which is equal to two, और यहाँ पर आपको मिलेगा थ्री मल्टीप्लाइड बाय इलेवन। तो अब धीरे धीरे क्वेश्चन सॉल्व होने की तरफ बढ़ रहा है। देखिए यहाँ पर आपको टू इंटू माइनस टू मिलेगा माइनस फोर, और माइनस फोर का ब्रैकेट में बाहर क्योंकि माइनस साइन है तो आपको मिलेगा पॉजिटिव फोर। तो ये हो जाएगा ट्वेंटी नाइन प्लस फोर और डिवाइड में आपके पास आ जाएगा थर्टी थ्री। अब देखिए ट्वेंटी नाइन प्लस फोर भी होता है थर्टी थ्री, तो आपके पास आ जाता है thirty three divide by thirty three which is equal to one. So one इसका जो है क्वेश्चन का फाइनल आंसर है। उम्मीद कर रहा हूँ फ्रेंड्स आपको सभी क्वेश्चन अच्छे से समझ में आए होंगे। वीडियो पसंद आई हो तो ज़रूर लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और फैमिली एंड फ्रेंड सर्कल में वीडियो को शेयर कर दीजिए। साथ में कमेंट करके बताइए कि आपको वीडियो कैसी लगी है। बहुत जल्दी हम अगली वीडियो में मिलेंगे फ्रेंड्स। simplification टॉपिक को अभी हमें और आगे बढ़ाना है। अभी तो जस्ट हमने बॉडमास को ही कवर किया है, अभी बहुत सारे चीज़ें इसमें और भी बाकी हैं। काफ़ी लेंदी ये आपका टॉपिक रहने वाला है simplification का, अभी काफ़ी सारी वीडियो इसमें आएंगी। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में फ्रेंड बहुत ही जल्दी। तब तक के लिए गुड बाय।